Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूं, देखिए बात करने वाले हैं टीसीएस के बाईबैक की। टीसीएस ने आज की डेट यानी कि 12 जनवरी 2022 शेयर बाईबैक की अनाउंसमेंट करी है, और वो भी 18,000 करोड़ की, यानी कि एक शेयर जो कि अभी 3860 यानी कि 3860 रुपए का है, वो कंपनी ने कहा है 4500 में खरीदूंगी मैं। अब आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे होंगे, आप सोच रहे होंगे यार 500-600 रुपए का ये सीधे प्रॉफिट जो है बहुत ही बढ़िया, लेकिन बाईबैक की भी बहुत सारी छोटी-छोटी चीजें होती हैं, समझिए जरूर। लेकिन हाँ, कंपनी ने अपने स्टॉक की एक अच्छी वैल्यू आंक दी और अगला माइलस्टोन बता दिया कि अगर मैं अपने स्टॉक को 4500 में खरीद सकती हूं तो आपके लिए लॉन्ग टर्म विजन बढ़िया है। ऐसा कंपनी देखिए हमेशा आपने देखा होगा टीसीएस रेगुलर बेसिस पे बाईबैक की अनाउंसमेंट, बोनस की अनाउंसमेंट करता रहता है और डिविडेंड की अनाउंसमेंट, क्योंकि ये एक बड़ा प्लेयर है, बड़ा प्लेयर है और साथ में इन्वेस्टर को अपने साथ जोड़े रखता है ताकि इन्वेस्टर जुड़ा रहेगा तो ग्रोथ पर्सपेक्टिव से भी बहुत अच्छी बात है और इन्वेस्टर को भी डिविडेंड, बोनस, बाईबैक इनसे फायदा मिलता रहता है। तो चलिए समझते हैं डिटेल अनाउंसमेंट को इस छोटी सी वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और DEMAT account अगर आपने अब तक नहीं खोला है तो कैसे शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करोगे, तो जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, उस पर क्लिक करके अपना DEMAT account ओपन कीजिए। और साथ के साथ एक ऑफर हमने रिलीज किया है लर्निंग मेंबर्स के लिए, जो प्राइस एक्शन की सीरीज सीखना चाहते हैं तो उनके लिए जो DEMAT account ओपन करेंगे उनके लिए मेंबरशिप यहां पे 2 महीने की फ्री यहां पे ऑफर की जा रही है। डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। अब सीधे लेके चलते हैं आपको टीसीएस का बायबैक। सबसे पहले देखिए ये अनाउंसमेंट अभी हुई है, छह साढ़े छह बजे के आसपास ये अनाउंसमेंट हुई और बहुत बड़ा स्टॉक है टीसीएस। ये मान के चलिए कि रिलायंस इंडस्ट्रीज और टीसीएस यही नंबर 1 नंबर 2 पर रहते हैं। तो इतनी बड़ी जब अनाउंसमेंट होती है टीसीएस जैसी कंपनी की तो हर किसी का ध्यान उसके ऊपर जाता है। तो अभी साढ़े छह बजे के आसपास जब ये अनाउंसमेंट हुई तो आपके लिए हम वीडियो लेके आए। देखिए ये जो अनाउंसमेंट हुई है, कंपनी ने कहा है कि भैया हम 18,000 करोड़, बिल्कुल ध्यान से देखना है इसको, 18,000 करोड़ रुपए का के शेयर जो है वो बायबैक करेंगे। मैंने बिल्कुल जूम करके आपको दिखा दिया यहाँ पे, तो आपको बायबैक का साइज पता लग गया। और दूसरा इंपॉर्टेंट टर्म देखिए, बायबैक बायबैक आप सुनते होंगे, लेकिन ये छोटी छोटी चीजें आपको पता होनी जरूरी है। देखिए 4500 रुपए, इसलिए मैं पूरा जूम करके आपको यहां पे दिखा रहा हूं। देखिए 4500 रुपीज में कंपनी ने कहा है हम शेयर खरीदेंगे और साथ के साथ ये हो गया आपका बायबैक का प्राइस। लेकिन बायबैक की आगे रिकॉर्ड डेट आएगी, कौन से लोग अपने शेयर को टेंडर कर सकते हैं, टेंडर ऑफर के थ्रू बायबैक यहां पे होता है। और साथ के साथ ये तो बायबैक का प्रपोजल कंपनी ने दे दिया। चलिए अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात। अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा क्या ये टीसीएस पहले भी इस तरीके से बायबैक देता था? अभी रिसेंट बायबैक की अगर मैं बात करूं, 2020 में भी अनाउंसमेंट करी थी कंपनी ने। कंपनी ने कहा था कि भैया हम जो है 3000 रुपए शेयर के हिसाब से बाईबैक करेंगे। आप देखिए यहाँ पे ये अनाउंसमेंट हुई थी नवंबर, देखिए बाईबैक की रिकॉर्ड डेट थी देखिए नवंबर 28 की। आप देखोगे यार ये तो बहुत ही बढ़िया, और ये पब्लिक अनाउंसमेंट अक्टूबर 7 की डेट थी और बायबैक की रिकॉर्ड डेट नवंबर 28 की थी, यानी कि अभी एक साल 2021 से पहले 2020 के एंड में, और अभी मान के चलिए साल पूरा हुआ ही है तो फिर से बायबैक की अनाउंसमेंट कर दी। इस बार कंपनी ने क्या प्राइस रख दिया, 4500 का। इससे पहले 2018 में भी एक बायबैक की अनाउंसमेंट हुई थी जब 1700-1800 का प्राइस था। और अगर आप देखोगे तो रेगुलर बेसिस पे टीसीएस आपको बोनस भी देता रहता है। ये देखिए 2018 में बोनस, 2000 देखिए 2009 में बोनस, 2006 में बोनस, ये है। और उसके अलावा डिविडेंड से भी माला माल करता रहता है टीसीएस। अगर मैं डिविडेंड की बात करूं तो देखिए कंपनी ने अभी फिर से यहां पे क्या करी है, डिविडेंड की भी अनाउंसमेंट साथ में करी है। बायबैक में ऑलमोस्ट 7 रुपए के आसपास का डिविडेंड जो है कंपनी ने अनाउंस किया। ये देखिए 7 रुपए पर शेयर का डिविडेंड, जो कि आपको काफी छोटा लग रहा होगा, लेकिन अगर मैं यहां पे आपको दिखाऊं रिजल्ट आया है कंपनी का, फिर हम प्राइस एक्शन पे भी चलेंगे। रिजल्ट को अगर आप देखोगे तो ये जो कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट है प्रॉफिट एंड लॉस की, इंडिया एस फाइनेंशियल स्टेटमेंट मैं आपको बता रहा हूं। देखिए 48,000 यानी कि 48,885 करोड़, 48,885 करोड़ का रेवेन्यू कंपनी ने दिखाया है, जो पिछला साल यानी कि 2020 के दिसंबर क्वार्टर के कंपैरिजन में बड़ा आपको देखने को मिल रहा होगा। और उसी तरीके से एक्सपेंडिचर को भी आप देखो तो अच्छा खासा जंप एक्सपेंडिचर में भी देखने को मिल रहा है। और नेट प्रॉफिट में आप सीधे सीधे लगा लीजिए 1000 करोड़ की जो बढ़त है। अर्निंग पर शेयर जो 23 के आसपास था, अब 26 रुपए का अर्निंग पर शेयर हो गया। टीसीएस का जो करंट प्राइस आप जरा तसल्ली से देखिए, टीसीएस का करंट प्राइस है 3860 और अभी के टाइम के हिसाब से 4500 का बायबैक आपको बहुत अच्छा लग रहा है, लग रहा है कि नहीं लग रहा है? देखिए TCS, Infosys, HDFC bank, Reliance Industries, ये ऐसे स्टॉक्स हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये स्टॉक्स मैं कहूंगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये स्टॉक्स हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं उनको भी समझने की कोशिश करें, क्योंकि लार्ज कैप सेगमेंट के स्टॉक्स हैं। यहां पे आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि ये स्टॉक आपको पैसा कुछ टाइम में डबल, ट्रिपल, 4 गुना, 5 गुना कुछ ही महीनों के अंदर कर देगा, लेकिन हाँ ये कंसिस्टेंट रिटर्न वाले स्टॉक होते हैं। इनमें आप समझिए लॉन्ग टर्म विजन के हिसाब से लोग इनको देखते हैं, साथ में छो मंथली की करेक्शन में जो है उनको रिजॉल्व होके उनको देखने की कोशिश करते हैं। देखिए 14 लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन रिलायंस इंडस्ट्रीज के बाद इसी का नंबर है। अगर कंसिस्टेंसी देखोगे तो ये देखिए रेवेन्यू, प्रॉफिटेबिलिटी, तो मैं फिर से रिपीट करूंगा, ये वो स्टॉक नहीं, ये बैंक एफडी वाले स्टॉक्स कहलाए जाते हैं। इनको क्या कहा जाता है, एफडी वाले फिक्स डिपॉजिट, जिनका रिटर्न जो है बैंक एफडी से कहीं ज्यादा होता है। जरा आप देख सकते हो पिछले 10 साल का अगर एवरेज सीएजीआर देखो स्टॉक प्राइस का, तो 20 से 22% का रिटर्न आपको कंसिस्टेंटली दिया ही दिया है। 5 साल में 28%, पिछले 3 साल में 28% इतना दिया ही दिया है। तो ये कंसिस्टेंसी वाले स्टॉक्स होते हैं। अब मैं आपको प्राइस एक्शन के ऊपर लेके जाऊंगा। देखिए प्राइस एक्शन की मैं बार बार आपके सामने बात करता हूं, price action, price action, price action बहुत ही इंपॉर्टेंट है, चाहे स्टॉक बड़ा हो या छोटा। जैसा मैंने आपको कहा कि आपको हमेशा इन स्टॉक के करेक्शंस, आप ये देखिए आप ये करेक्शन रिजोल्यूशन देखिए, अभी क्या है, बहुत जबरदस्त रैली आ गई है और ये रैली अभी 4500 तक मैं कहूंगा, जैसे, अ, 2020 में आपने देखा होगा कि 3000 के आसपास का प्राइस सेट किया गया था और अगर आप देखोगे तो ये वो लेवल था 3000 के आसपास का यहाँ पे प्राइस सेट किया। उसके बाद देखिए प्राइस और भागा, अभी 4500 का प्राइस सेट कर दिया गया है तो प्राइस और इस एरिया में कंसोलिडेट कर सकता है। लेकिन इन स्टॉक्स को अगर देखा जाए तो असली अपॉर्चुनिटी जो ये मंथली करेक्शन होते हैं वो तो खैर बहुत बेहतरीन होते ही होते हैं। और साथ के साथ, साथ के साथ मैं ये कहूंगा फिलहाल अभी के टाइम पे अगर आप देखोगे तो मंथली के हिसाब से बहुत दूरी है, मंथली के हिसाब से बहुत दूरी है इनमें, क्योंकि देखिए जब ये स्टॉक कंसोलिडेट करते हैं ना तो बहुत लंबे टाइम तक, जैसे कि ये देख सकते हो आप 2014 से लेके 2017 तक 3 साल ये कंसोलिडेट किया था एक टाइट प्राइस रेंज में, जो कि 1300 की रेंज थी और बॉटम साइड पे 1000 रुपए के आसपास की रेंज थी, बहुत टाइट कंसोलिडेशन। उसके बाद आप ये देख सकते हो जब अक्टूबर 2018 के आसपास देखिए 2100 के आसपास भी इसने यहाँ पे देखिए बोनस का भी अनाउंसमेंट यहाँ पे हुआ था, तो ये रेंज देखिए कितनी टाइट ये रेंज है देखिए। उसके बाद, अ, कोविड में डाउन आया, फिर वापस जिस तरीके से मार्केट भागी तो बहुत तेजी से ये भी भागा। अभी 4500 की रेंज है, लेकिन मंथली के हिसाब से अगर आप देखोगे आपको यार अभी तो बहुत दूरी है। अब होता क्या है देखिए एक इंपॉर्टेंट पार्ट है मूविंग एवरेज में, जब आप भी, आप जब भी आपको बताता हूं देखिए अब होता क्या है, जब तक प्राइस ऊपर ही रहेगा ना तो क्योंकि रिसेंट प्राइसेस के ऊपर मूविंग एवरेज का कैलकुलेशन होता है तो धीरे धीरे करके जो टाइम कंसोलिडेशन के बेसिस पे ये प्राइस अगेन मूविंग एवरेज के नियर आ जाता है। ऐसा नहीं कि जो स्टॉक भागते हैं वो मूविंग एवरेज के नियर नहीं आते, आते हैं, बट उसमें प्राइस कंसोलिडेशन जरूरी नहीं है, लेकिन टाइम कंसोलिडेशन वहां पे देखने को मिलती है। अभी रिसेंटली अगर टीसीएस को आप देखो तो टीसीएस ने एक बहुत अच्छी चीज हमें यहां पे ब्रेकआउट के बारे में बताया था। ये देखिए ये वाला ब्रेकआउट के बाद देखिए breakout with demand, increasing demand वाला ब्रेकआउट, फिर आता है रैली और फिर एक बहुत ही बेहतरीन पुल बैक आता है। अब इस एरिया में अनाउंस किया है कंपनी ने 4500 की रेंज। तो फिलहाल मैं अगर लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से आपको कहूं कि भाई ये स्टॉक, हाँ ये जरूर 4000 4500 के बेसिस पे कंसोलिडेशन यहां पे दिखा सकता है, बट हमेशा याद रखें इन बड़े स्टॉक्स हो या छोटे स्टॉक्स, याद रखें मंथली और वीकली टाइम फ्रेम अगर आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव पे इन्वेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो तो इनको इन ईएमएस के नियर आने दें। अगर ये यहां पे भाग गया 4500 के ऊपर पहुंच गया तो धीरे धीरे आने वाले टाइम पे टाइम कंसोलिडेशन, अगर प्राइस करेक्शन नहीं होता तो टाइम करेक्शन उसको कहा जाता है, और टाइम करेक्शन इसको मूविंग एवरेज के नियर लेके आती है। आप पास से भी देख सकते हो, ये देखिए ये कितने टाइम देख तक यहां पे एरिया में कंसोलिडेट किया था, ये देखिए बार बार यहां पे कंसोलिडेट किया था, लेकिन उसके बाद कोविड के बाद ये नीचे, जैसे इसके ऊपर जाने की बारी थी ये नीचे आ गया, लेकिन उसके बाद देखिए धीरे धीरे करके बाद में एकदम ही सीधे यहां से नीचे पकड़ा, लेकिन मेजर एरिया 2200 का आसपास इसका यहां पे था। मैं ये कभी ये नहीं कहता हूं कि आपको आप स्टॉक को बॉटम पे पकड़ो, देखिए बॉटम पे चाहे अच्छा स्टॉक हो, बहुत अच्छा स्टॉक हो या बेकार स्टॉक हो, अगर आप बॉटम पकड़ने की कोशिश करते हो तो बहुत रिस्की हो जाता है। आपके पास हमेशा एक ऐसी चीज होनी चाहिए, एक ऐसी मैं कहूंगा पॉइंट होना चाहिए जहां पे आप अपना स्टॉप लॉस लगा पाओ। मान लो आप इस करेक्शन के रेजोल्यूशन को प्ले कर रहे हो, इस करेक्शन के बाद ब्रेकआउट के बाद पुल बैक को छत्तीस सौ रुपए पे खरीद रहे हो, तो आपको पता है आपका स्टॉप लॉस चौंतीस सौ के अराउंड है। मान लो आप लॉन्ग टर्म विजन के हिसाब से खरीद रहे हो, आप धीरे धीरे करके यहाँ पे पोजीशन बनाए जा रहे हो, देखिए, ठीक है, तो आपके ये धीरे धीरे करके चीजें ट्रेल होती जाएंगी, ताकि अगर मार्केट में ऐसी सिचुएशन कभी आ जाए, अनसर्टेनिटी आ जाए कोविड टाइप की, तो आप अपना प्रॉफिट को भी टाइम पे लॉक कर पाए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं मार्केट के बारे में। और बायबैक, देखिए प्रमोटर ने यहां पे बायबैक करने की कोशिश की है, तो आपको एक और डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। देखिए जब 2018 के टाइम पे किस, किस तरीके से शेयर बढ़े थे, 71.92% से 72.05% हुआ था प्रमोटर का हिस्सेदारी। उसके बाद अभी 2020 में जब बायबैक हुआ था तो ये देखिए 72.19% हो गया। फिर से यहाँ पे प्रमोटर की हिस्सेदारी बढ़ने वाली है जब ये बायबैक कंप्लीट होगा। तो वाइंड अप करता हूं, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, और प्राइस एक्शन की लर्निंग सीरीज के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। साथ में मेंबरशिप के फ्री ऑफर के लिए हमारा जो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है कि किस तरीके से मेंबरशिप का फ्री ऑफर लिया जाए और जीरोधा में आप DEMAT account ओपन कर सकते हो उसके लिए। And thank you, thank you for watching the video.